नमस्कार दोस्तों, मैं dr.bhawani shankar पटना से आप लोगों से जुड़ रहा हूँ। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज के एपिसोड में मैं चर्चा करने जा रहा हूँ इस ठंड के मौसम में cold एक्सपोजर से होने वाले प्रॉब्लम और cold एक्सपोजर के लिए कौन-कौन सी होम्योपैथिक बेहतरीन दवाएँ हैं जिससे आप लाभ ले सकते हैं घर बैठे, और cold एक्सपोजर जिस समय हो उस समय तुरंत आप ठीक हो जाइए होम्योपैथिक दवा के द्वारा। cold एक्सपोजर के लिए मैं आज तीन चार अच्छी अच्छी दवाएँ आपके सामने बताऊंगा जिससे कि आप घर बैठे तुरंत cold एक्सपोजर को ठीक कर लेंगे। तो सबसे उत्कृष्ट मेडिसिन है दोस्तों आर्सेनिकल थर्टी। आर्सेनिकल थर्टी जिसमें कि cold भी है यानी शीत भी है, बुखार भी है यानी fever भी है, ताप भी है और स्वेद यानी पसीना भी है। प्राय कम से ठंड लग रहा है, फिर बुखार चढ़ जा रहा है, फिर स्वेटिंग हो जा रहा है, अब बुखार उतर जा रहा है अपने आप। तो ऐसे चीज़, वैसे केस में आप देखेंगे कि आदमी पानी थोड़ा-थोड़ा पी रहा है, वो एक बार में एक गिलास नहीं पिएगा, एक घूंट दो घूंट पानी पीकर छोड़ देगा और पुनः थोड़ी देर बाद पानी का इच्छा प्रकट करेगा और थोड़ा-थोड़ा पानी फिर पिएगा, एक से दो घूंट, और शरीर में अकड़न रहेगा, बुखार रहेगा, प्राय क्रम से उसको ठंड लगेगा, कपकपी होगी, उसके बाद बुखार चढ़ेगा, फिर बुखार उतरेगा और बहुत ही ज़्यादा पसीना उसको आएगा। वैसे केस में आप क्या दे सकते हैं, आर्सेनिकल थर्टी। आर्सेनिकल थर्टी लेनी कैसे है दोस्तों, बड़े लोग हैं तो चार बूंद दें थोड़े से पानी में सुबह शाम देंगे, और बच्चे हैं तो चार दो बूंद की मात्रा देंगे सुबह शाम थोड़े से पानी में। जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि जब भी आप होम्योपैथिक मेडिसिन का प्रयोग करें तो उसमें मीडिया का ज़रूर सेवन करें। तीन मीडिया होता है, एक शुगर ऑफ मिल्क, दूसरा पिल्स यानी गोली, चीनी की गोली, और तीसरा होता है घर में रखा हुआ पानी, ड्रिंकिंग वाटर या मिनरल वाटर। तो आप या तो बच्चे हैं तो उनको शुगर ऑफ मिल्क में दीजिए या ग्लोबुल्स में दीजिए, गोलियों में बना कर दीजिए होम्योपैथिक मेडिसिन। और यदि बड़े हैं तो उसको हमेशा ड्रिंकिंग वाटर यानी घर में जो पानी उपलब्ध है वो सबसे अच्छा मीडिया उसमें दें। दूसरी दवा है एकोनाइट थर्टी। एकोनाइट थर्टी ठंड लगने की बहुत ही उत्कृष्ट दवा है। एकोनाइट थर्टी को आप कैसे लेंगे, इसको भी उसी तरह से लेंगे, four drops twice a day with water, और अगर बच्चे हैं तो उनको देंगे दो बूंद सुबह शाम। इसके लक्षण क्या है, इसमें कितना भी पानी आदमी पी ले, गिलास का गिलास पानी पी रहा है एकोनाइट का पेशेंट, फिर भी उसको संतुष्टि नहीं मिल रही है। थोड़े थोड़े देर पे वो एक एक गिलास करके माने बहुत ज़्यादा पानी पी रहा है, फिर उसको संतुष्टि नहीं मिल रही है और शरीर में उसको जकड़न है, पैर में सूनापन है, हाथ में सूनापन है और टॉन्सिल्स बढ़े हुए हैं, गले में उसको खराश महसूस हो रहा है, कानों में अचानक से बहुत तेज़ दर्द हो गया है, सर में अचानक से बहुत तेज़ दर्द हो गया है। ऐसा तेज़ दर्द कि आदमी कोई स्नान करके निकला बाहर और ठंडी हवा लगी और उसको ऐसा सर दर्द तेज हुआ कि अचानक से लग रहा है कि गिर जाएगा, बेहोश हो जाएगा। वैसे केस में आप उसको क्या देंगे, वैसे केस में आप उसको देंगे एकोनाइट थर्टी। अचानक से किसी शरीर के किसी अंग में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगे cold एक्सपोजर से यानी ठंड लगने की वजह से ठंड के मौसम में, तो अचानक से जब पेन हो रहा हो किसी खास अंग में और बहुत ज़्यादा हो रहा हो, इतना ज़्यादा कि पेशेंट बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हो, वो लग रहा है कि बेहोश होकर गिर जाएगा, तो ऐसे केस में उसको क्या देंगे? एकोनाइट थर्टी की मात्रा तीन बार देंगे, तीन तीन बूंद की मात्रा, तीन से चार बूंद की मात्रा तीन बार, बच्चे हैं तो दो बूंद की मात्रा तीन बार, एकोनाइट थर्टी। ये हुआ एकोनाइट थर्टी, ठंड की बेहतरीन दवा एकोनाइट थर्टी, इसको हमेशा घर में रखिए। तीसरा जो मैं दवा बता रहा हूँ आपको है रस्टॉक्स थर्टी। रस्टॉक्स थर्टी वैसे एक्सपोजर के लिए है जब आप किसी गर्म जगह से निकले हों या आपका शरीर गर्म हो या फिर आप किसी हीट वेव के पास बैठे हुए हीटर लगाकर उनमें आप बैठे हुए हों, या गीजर से आपने स्नान किया हो गर्म पानी से, बाथरूम में गीजर से और बाहर निकले हों, या फिर आपने कहीं वर्कआउट किया है जिम में और वहाँ से निकल कर आप मोटरसाइकिल से घर आ रहे हों, या फिर आप कहीं मॉर्निंग वॉक करके आए हों और अचानक अपने अपने कपड़े खोले हों और वहाँ पर ठंडी हवा लगी हो आपको, वैसे केस में जब आप गर्म से ठंड में आते हैं और गर्म से ठंडे हवा के संपर्क में आते हैं या ठंडे जगह के संपर्क में आते हैं, या फिर आप कुछ ऐसा वर्कआउट करके फ्रिज का पानी पी लिया हो, इन सारे केसेज में जब आप देखेंगे कि शरीर में अकड़न, बुखार, जलन, गले में, आँखों में जलन और बुखार आ गया हो, तो ऐसे केस में आप कौन सा दवा लेंगे? यदि आप गर्म जगह से निकलकर ठंडे जगह में आए हों, गर्म चीज़ों का सेवन करके ठंडे जगह में आए हों, गर्म पानी से नहाना, नहाने के बाद आप ठंडे जगह में आ गए हों, और ऐसे केस में जब आपको cold का एक्सपोजर लगता है, आपको ठंड लग जाती है, तो उस ठंड को ठीक करने के लिए आप रस्टॉक्स थर्टी का प्रयोग करेंगे, तीन तीन बूंद की मात्रा तीन बार, तो आप देखेंगे कि रस्टॉक्स बहुत अच्छा उसमें रिजल्ट दिया। एक बहुत ही बेहतरीन मदर टिंचर है homeopathy में ठंड लगने के लिए। यदि आपको cold एक्सपोजर हुआ है जिससे आपको लूज मोशन भी हो रहा हो, वोमिटिंग भी हो रहा हो और ऐसी कपकपी छूट रही हो कि मोटा से मोटा कम्बल रजाई डालने के बाद भी एक दो आदमी आपको ऊपर से दबाए हुए हों, फिर भी आपकी कप कपकपी छूट रही हो, आपके दांत बज रहे हों और साथ में डिसेंट्री या डायरिया का भी प्रकोप हो, लूज मोशन हो जा रहे हों, पेट में गुड़गुड़ाहट हो, कभी-कभी देखने को मिलता है कि वैसे केस में वोमिटिंग भी हो, यानी लूज मोशंस भी हो रहे हैं, वोमिटिंग भी हो रहा है, ठंड भी लग रही है, दांत भी बज रहा है, शरीर भी कांप रहा है, फीवर भी चढ़ा हुआ है, वैसे केस में आप हमेशा कैम्फर को याद रखिए। कैम्फर हमेशा घर में रखिए ठंड के मौसम में। कैम्फर और एकोनाइट दो दवा भी आप यदि घर में रखते हैं तो आप संभाल लेंगे, किसी भी व्यक्ति को ठंड लगेगा तो। और कैम्फर ऐसे भी ले सकते हैं, ये कपूर है, ऐसे भी ये वर्म इन्फेक्शन की बहुत अच्छी दवा है, पेट की इन्फेक्शन की बहुत अच्छी दवा है कैम्फर। तो कैम्फर लेने से आपको लाभ ही लाभ है। एक कैम्फर अनेकों रोगों को ठीक करेगा। तो कैम्फर क्यों लेनी कितनी है? एडल्ट के लिए five drops, four to five drops with one cup of water, और बच्चे को देना है तो दो बूंद देंगे एक कप पानी में। ये बार बार नहीं दिया जाता है, ये दिन भर में बहुत देना है तो दो बार दीजिए, नहीं तो एक बार में ही ये मामले को संभाल लेगा। एक से दो बार इसका इस्तेमाल करें, फिर एक दो दिन के बाद आप एक आध खुराक कैम्फर खा सकते हैं। कैम्फर बार बार खाने की दवा नहीं है, डीप एक्टिंग ड्रग है, इसलिए ध्यान देंगे कि कैम्फर बार बार नहीं सेवन करना है रस्टॉक्स और एकोनाइट की तरह।
एक और दवा मैं बता रहा हूँ आपको दोस्तों, ये भी ठंड के मौसम में बहुत उपयोगी है। और ठंड के मौसम में जब आपको ऐसा लगे कि अब हमारे, मेरे ठंड का कोई उपाय नहीं है, आप लड़खड़ा कर गिर रहे हो, चलने में समर्थ हो रहे हो, अचानक से ठंड लगी हो कहीं और आप अचानक से गिर रहे हो, खड़ा करने के बाद भी आप बार बार लड़खड़ा रहे हो, वैसे केस में आपका ब्लड प्रेशर अचानक से या तो बहुत बढ़ गया हो या बहुत बहुत नीचे चला गया हो, यानी ब्लड प्रेशर हाई हो गया हो या बहुत ज़्यादा लो हो गया हो, आपके सोडियम पोटेशियम के लेवल भी गिर जाएंगे उस cold अटैक से, ठंड लगने से। तो आप क्या करेंगे, आपके शरीर में बहुत अकड़न हो जाएगा, जॉइंट्स में पेन हो जाएंगे, पैरों में और हाथों में और चेहरे पे अचानक सूजन आ जाएगा। उस तरह के ठंड लगने में आप क्या करेंगे, ठंड के मौसम में हेलोडर्मा थर्टी का इस्तेमाल करेंगे। इसका नाम है हेलोडर्मा थर्टी। हेलोडर्मा, हेलोडर्मा थर्टी कैसे लेंगे, four to five drops twice a day with water, और बच्चे हैं तो दो बूंद देंगे थोड़े से पानी में सुबह शाम। मैं बार बार बताया हूँ दोस्तों कि इंडोजेनिक कॉज होते हैं डिजीज़ के, एक्सोजेनिक कॉज होते हैं, मेंटेनिंग कॉज होते हैं। आज मैं जिन होम्योपैथिक दवाओं को ठंड के लिए बता रहा हूँ ये सारे के सारे एक्सोजेनिक कॉज पे हैं, यानी आपको अचानक से ठंड लगा हो, अचानक से ठंड के मौसम में किसी कारण से उक्त जो मैंने कारण बताए हैं, जो मैंने सिम्टम्स बताए हैं, उन वैसे केसेज में आप फंसे हों, इस तरह का ठंड आपको लगा हो, तो आप इन दवाओं का इस्तेमाल करेंगे। और ये सारे के सारे एक्सोजेनिक cold यानी cold एक्सपोजर की दवाएं हैं और बहुत ही लाभकारी हैं। आप इनका लाभ उठाइए और इस ठंड में आप अच्छे से रहिए, स्वस्थ रहिए और घर बैठे अपनी बीमारी को ठीक कीजिए। कुछ दवाएं homeopathy की आप परचेज करके अपने यहाँ रखिए और हमारे एपिसोड्स को देखकर उनका लाभ उठाइए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।